एक तक अपूर्च जिस करीकी का कॉंटेंट बना रही है उससे उनकी मुसीबते बढ़ सकती है जी हाँ एक ऐसी खबर सामने आ रही है जिससे ऑल्च बाला जी जैसे कई ऐसे प्लाटफॉर्म का नाम शामिल है जिस पे चलने वाले कॉंटेंट पर अब साइबर सेल की नजर है एक स्टेट्मेंट इशू किया गया है और मुंबई पुलिस ने एक शिकायत दर्श की है दरसल पिछले कुछ दिनों में मुंबई पुलिस को ऐसी कई शिकायते मिली कि इंडस्ट्री के कुछ निर्माता मासूम लड़कियों का शूशन कर रही है और उन्हें अशलील फिल्मों में काम करने के लिए मजबूर कर रही है पुलिस ने इस बारे में मामला दश करते हुए पौन फिल्म सामगरी बनाने वाले निर्माताओं को समन भेजा है जिसमें आल्ट बाला जी का नाम भी शामिल है इसके अलावा भी और भी OTT प्लाटफॉर्म्स है इसमें कई बड़ी कंपनी के अधिकारी शामिल है साथी महाराज साइबर सेल पुलिस ने अब तक 6 OTT और दो वेबसाइट के खिलाब इंटरनेट के जरीए अशलीलता फैलाने को लेकर मुकदमा दज किया है ये बात तब सामने आई जब ये बात पता चली कि लॉकडाउन के दोरान और लोगों को इस प्रकार के कंटेंड को पसंद करने का सबसे ज़ादा फायदा उठा रही है OTT मालिक ऐसे चैनलों पर किसी प्रकार की पावंदी ना होने का फायदा उठा रहे है आप सभी जानते हैं किस तरीके का कॉंटेंड जो है OTT प्लाटफॉर्म पर परोसा जा रहा है इसी रह में XXX, गंदीबाद, चरमसुख जैसी कई अशलीर वेब सीरीज रिलीज की गई महराज साइबर सेल ने एक बयान जारी किया है उन्होंने काहा है इन समी प्लाटफॉर्म और वेब साइट की कई समय से निगरानी की जा रही थी और अब तक की जाच में ये सामने आया कि इन फिल्मों में काम करने वाली अभिनेत्रियों का शोशन करके वीडियो और फिल्में तयार किये गए है इतना ही नहीं कुछ कंपनियों को समन भी भेजा गया है और जो तक्नीक है VFX मेरे ख्याल से लिखना होगा VFX तक्नीक का इस्तेमाल करके नामी गिरानी में अभिनेत्रियों के भी अशलील वीडियो बना रही है यानि की क्रॉप करके उनका चहरा लगा दिया जाता है इन वीडियो में देखने वाली अभिनेत्रियों की इन वीडियो के जरीए छवी खराब हो रही है तो जिन प्लाटफॉर्म पर इनको समन भेजा गया है जिनके नाम शामिल है मैं आपको पढ़के सुनाती हूँ इसमें एकता कपूर की आल्ट बाला जी, होट शॉट, फ्लीज मुवीज, फीनियो, कुकू, नियो फ्लिक्स, उल्लू, होट मस्ती ये सारे नाम जो है प्राइम फ्लिक्स, वेट फ्लिक्स, ये सारे नाम जो है शामिल है तो जाहिर सी बात है कि एकता कपूर की आल्ट बाला जी पर भी अब साइबर सेल की नजर है और जो समन है वो इशू किया जा चुका है